आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Exam Seeker पर स्वागत है। इस चैनल पर हम आगरा यूनिवर्सिटी से संबंधित लेटेस्ट और सटीक जानकारी लेकर आते हैं। जो विद्यार्थी चैनल पर पहली बार आए हैं वे विद्यार्थी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज का वीडियो आगरा यूनिवर्सिटी के b.Ed first year के विद्यार्थियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, जिनका सत्र है 2021 से लेकर 2023। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आगरा यूनिवर्सिटी के फर्स्ट ईयर के एग्जाम कब होंगे, एग्जाम फॉर्म कब से भरे जाएंगे, एग्जाम पैटर्न क्या है और आगरा यूनिवर्सिटी का b.Ed first year ka syllabus क्या है। आपको यह वीडियो पूरा देखना है, वीडियो स्किप नहीं करना है। जिन विद्यार्थियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे विद्यार्थी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पर आगरा यूनिवर्सिटी की डेली लेटेस्ट अपडेट लेकर आते हैं। इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं आगरा यूनिवर्सिटी के b.Ed first year के एग्जाम फॉर्म कब से भरे जाएंगे, b.Ed first year के पेपर कब होंगे, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, b.Ed first year ka syllabus क्या है। अब हम इन सभी बिंदुओं पर विस्तार से बात करेंगे। अब बात करते हैं कि आगरा यूनिवर्सिटी के b.Ed first year के एग्जाम फॉर्म कब से भरे जाएंगे। देखिए, आप सभी जानते हैं कि मार्च में जो एग्जाम फॉर्म भरे जा रहे हैं वो आगरा यूनिवर्सिटी के B A, B S C, B com जो फर्स्ट ईयर के जो एग्जाम फॉर्म इस बार सेमेस्टर वाइज प्रणाली के अनुसार हो रहे हैं उनके एग्जाम फॉर्म भरे जा रहे हैं। फिर उसके बाद B A, B S C, B com second year third year के एग्जाम फॉर्म भी मार्च में ही भरे जा रहे हैं। और आगरा यूनिवर्सिटी की 2021 की b.Ed सेकेंड ईयर के री एग्जाम हो रहे हैं, उनके एग्जाम फॉर्म भी मार्च में ही भरे जा रहे हैं। तो हो सकता है कि ज़्यादा चांस है कि आगरा यूनिवर्सिटी के b.Ed first year के जो एग्जाम फॉर्म कब तक भरे जा सकते हैं, एग्जाम फॉर्म अप्रैल तक भरे जा सकते हैं। हम आपको जो ये न्यूज़ बता रहे हैं ये कोई ऑफिशियल नोटिस से ऐसा कुछ नहीं है। जो हमें न्यूज़ मिली है ये आगरा यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल नोटिस नहीं है, जो एक्सटर्नल न्यूज़ होती है उससे हमें जो जानकारी मिली है उसके अनुसार हम आपको बता रहे हैं। अब बात करते हैं हम आगरा यूनिवर्सिटी के b.Ed first year के पेपर कब से होंगे। देखिए, आगरा यूनिवर्सिटी के b.Ed first year के जो एग्जाम है वो कब तक हो सकते हैं, एग्जाम मई जून में हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं? मई जून में। अब बात करते हैं आगरा यूनिवर्सिटी के b.Ed first year के जो एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है। आगरा यूनिवर्सिटी का जो एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है इस पर बात करते हैं। देखिए, आप सभी जानते हैं कि जो आगरा यूनिवर्सिटी के जो एग्जाम होते हैं उनका एग्जाम का पैटर्न किससे क्लियर होता है। आगरा यूनिवर्सिटी का जो एग्जाम पैटर्न होता है वो दो स्रोत से हमें पता चलता है कि एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है। एक तो जब आगरा यूनिवर्सिटी का कोई ऑफिशियल नोटिस आता है तो उससे पता चलता है कि आगरा यूनिवर्सिटी का उस पेपर का उस एग्जाम का पैटर्न क्या होने वाला है। जैसे कि आगरा यूनिवर्सिटी के B A, B S C, B com first year के फर्स्ट सेमेस्टर जो कि 2020 की नई शिक्षा नीति के अनुसार एग्जाम होने वाले हैं, B A, B S C, B com first year के जो एग्जाम होने वाले हैं वे ओ एम आर बेस्ड पे होने जा होने जा रही हैं। किस पर होंगे? ओ एम आर बेस्ड पे। तो इसके लिए एक ऑफिशियल नोटिस आया है। या फिर जब आगरा यूनिवर्सिटी की जो डेट शीट आती है, क्या आती है? डेट शीट। तो आगरा यूनिवर्सिटी की डेट शीट से कंफर्म होता है कि आगरा यूनिवर्सिटी का जो एग्जाम पैटर्न है, चाहे बात बीएससी की हो, बीकॉम की हो, b.Ed की हो, तो उससे डेट शीट पे कंफर्म होता है कि पैटर्न क्या होने वाला है। ना तो अभी ऑफिशियल नोटिस आया है, नहीं डेट शीट आई है, तो अभी कंफर्म नहीं है कि Agra university B.Ed first year का एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है। हम मान सकते हैं अभी दोनों चांस हैं कि आगरा यूनिवर्सिटी का bed first year के जो एग्जाम है ऑब्जेक्टिव भी हो सकते हैं, सब्जेक्टिव भी हो सकते हैं। इसलिए आपको जो तैयारी करनी है, आपको तैयारी अपनी सब्जेक्टिव पैटर्न पर करनी है। किस पर करनी है? सब्जेक्टिव पैटर्न पर। यदि आप अपनी तैयारी सब्जेक्टिव पैटर्न पर करेंगे तो आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आसानी कर सकते हैं, क्योंकि आपको उसमें ओ एम आर सीट भरनी होती है। जब आप सब्जेक्टिव थ्योरी को विस्तार से पढ़ेंगे तो आप ओ एम आर बेस्ड क्वेश्चन को आसानी से कर लेंगे। अब बात करते हैं आगरा यूनिवर्सिटी के bed first year के सिलेबस की। जो आगरा यूनिवर्सिटी का bed first year ka syllabus है, जो टू ईयर प्रोग्राम होता है, जिसमें फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर होती हैं। जो फर्स्ट ईयर होती है उस फर्स्ट ईयर में कितने पेपर होते हैं? आगरा यूनिवर्सिटी में bed first year में आठ पेपर होते हैं। कितने पेपर होते हैं? आठ पेपर होते हैं। अब हम जानने वाले हैं कि जो आठ पेपर हैं उनका नाम क्या है और कौन सा पेपर कितने मार्क्स का होता है। हम पहले आपको बता देते हैं कि ये जो कोड ऐसे होते हैं, बी डी एक सौ एक, बी डी एक सौ दो, ऐसे कितने पेपर हैं। ऐसे आप देख सकते हैं कि इसमें आठ पेपर हैं। कितने पेपर हैं? आठ पेपर हैं। अब इन सभी का हम विस्तार से अध्ययन करते हैं। देखिए जो पहल का पेपर है, जो पहला पेपर है, जो प्रथम पेपर है, उसका नाम है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप। इसे हिंदी में कहते हैं बाल्यावस्था एवं अभिवृद्धि। जो पहला पेपर है बी डी एक सौ एक, इसका जो अधिकतम अंक कितने होते हैं, पूरा पूर्णांक कितने का होता है? देखिए अधिकतम अंक होते हैं सौ। पेपर कितने का होता है? सौ का। इसमें से अस्सी का तो हमारा यूनिवर्सिटी कराती है एग्जाम, और बीस नंबर के क्या होते हैं? बीस नंबर के प्रैक्टिकल होते हैं। हमें इसमें से अस्सी में से कितने नंबर लाने होते हैं? हमें अस्सी में से लाने होते हैं बत्तीस नंबर। और जो इस बीस में से कितने लाने होते हैं? आठ नंबर। तो हमें टोटल कितने नंबर लाने होते हैं? हमें टोटल लाने नंबर होते हैं चालीस। और जो दूसरा पेपर है उसका नाम है, उसका कोड है बी डी एक सौ दो और इसका नाम है कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन, समकालीन भारत और शिक्षा। इसका भी जो पूर्णांक होता है सौ का होता है। उसके भी एक पेपर यूनिवर्सिटी कराती है और बीस नंबर का क्या होता है? बीस नंबर का प्रैक्टिकल होता है। और इसमें हमें कितने नंबर लाने होते हैं? चालीस नंबर लाने होते हैं, बत्तीस एग्जाम में और आठ प्रैक्टिकल में। इसी प्रकार जो तीसरा पेपर है उसका नाम है लर्निंग एंड टीचिंग, अधिगम एवं शिक्षण, और इसका कोड है बी डी एक सौ तीन। जो एक कोड है क्रम से है एक सौ तीन, एक सौ चार, एक सौ पाँच, एक सौ छः। और इनके सभी के जो पेपर फर्स्ट, सेकंड, जो थर्ड है, इनके जो एग्जाम होता है वो कितने अंक का होता है? वो सौ सौ नंबर का होता है। जो हमारा पेपर चार होता है जिसका कोड है बी डी एक सौ चार और शीर्षक है लैंग्वेज अक्रॉस दी करिकुलम, पाठ्यक्रम में भाषा। ये पेपर कितने नंबर का होता है? ये पेपर होता है पचास नंबर का। और देखिए इसमें जो पचास का होता है तो चालीस नंबर का हमारा एग्जाम होता है और दस नंबर के हमारे असाइनमेंट होते हैं, प्रैक्टिकल होते हैं। तो इसमें से हमें पचास में से कितने नंबर लाने होते हैं? हमें पचास में से बीस नंबर लाने होते हैं और बीस मतलब सोलह हमारे एग्जाम में आने चाहिए और चार हमारे प्रैक्टिकल में आने चाहिए। और जो हमारा पेपर पाँचवा होता है बी डी एक सौ पाँच, बी डी एक सौ पाँच और बी डी एक सौ चार का जो हमारे पेपर होते हैं ये पचास पचास अंक के होते हैं। इसका जो नाम है वो है understanding disciplines and school subjects, विषयों की समझ एवं विद्यालय विषय। ये कितने का पूर्णांक होता है? ये पचास का पूर्णांक होता है। इसमें कितने अंक लाने होते हैं हमें? बीस। और जो पेपर छठा है उसका कोड है बी डी एक सौ छः पेडागोगी ऑफ स्कूल सब्जेक्ट्स, विषयों की समझ एवं विद्यालय विषय। इसमें देखिए दो पेपर होते हैं। कितने पेपर होते हैं? दो, part one, part A, part B. ये दोनों कितने कितने के होते हैं? पचास पचास के होते हैं। इसमें प्रैक्टिकल नहीं होता। और टोटल कितने हो जाएंगे? सौ अंक का हुआ। और हमें कितने नंबर लाने होते हैं? हमें चालीस नंबर लाने होते हैं। और एक देखिए इसमें दो पेपर होते हैं, बी डी एक सौ सात, बी डी एक सौ आठ। ये दोनों पेपर कितने अंक के होते हैं? ये दोनों पेपर पचास पचास नंबर के होते हैं। और ठीक है, और इनमें क्या होते हैं? चालीस नंबर का प्रैक्टिकल होता है और दस नंबर के प्रैक्टिकल होते हैं। और हमें अंक कितने लाने होते हैं? हमें अंक लाने होते हैं चालीस। और एक हमारी प्रैक्टिकल वर्क होती है पचास नंबर के, इनका एग्जाम नहीं होता है। जो हमारा पूरा पूर्णांक होता है वो कितने का होता है? छः सौ पचास का। हमें कितने अंक लाने होते हैं पास होने के लिए? दो सौ तिरानवे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जिन विद्यार्थियों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे विद्यार्थी चैनल को सब्सक्राइब कर लें।